आर्मी कॉन्वॉय पे जितना कंफ्लिक्ट चल रहा है, ये खून खराब है, इसको गोली मारो, कोई इन्होंने तो इंटरनेट ऑफ कर दिया वहां पे, चीनी भाग गए वहां से। आपको पता है चाइनीज ने जब मौका देखा, जब देखा कि वहां पे गोली चल रही है, टीयर गैस चल रही है, चाइनीज ने बोला चीनी वीनी चाऊ चाऊ, अरे भाई शाम का चाउमीन मैं खाऊंगा कहां पे? तो उन्होंने बोला साहब यहां पे चाउमीन वाउमीन।
हर तरफ आग है, हर तरफ लड़ाई है, हर तरफ जिसे कहते हैं ना कि लोग आपस में झगड़ रहे हैं और ये एक जिसे कह लें कि ये देख के तकलीफ हो रही है।
पाकिस्तान को तबाह करने के लिए किस लिए तुले हुए तुम लोग?
हम्म, बिल्कुल ठीक बात है, देखते हैं आगे क्या होता है।
इस वक्त हमारे मुल्क में इकोनॉमिक कोलैप्स तो आईएमएफ कह रही है। आईएमएफ ने आपको कहा है कि जून तक पैसे आपके पास हैं, जून के बाद पैसे।
तो चाइनीज एम्बेसी बंद कर दी गई। फिर कैनेडियन एम्बेसी ने भी कहा है कि ट्रैवल एडवाइजरी। अब आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि एम्बेसीज बंद होना शुरू हो जाएंगी।
यूरोपियन यूनियन ने भी कहा है, अमेरिका ने भी कहा है,
पहले भी पहले भी।
पाकिस्तान के बिगड़ते हालात को देखकर कई देशों ने अपने नागरिकों को, अपने दूतावास के कर्मचारियों को पाकिस्तान से निकालना शुरू कर दिया है। लेकिन इसमें पाकिस्तान का सबसे खास दोस्त चीन सबसे आगे साबित हुआ है। चीन ने तो अपनी दूतावास को बंद करके सारे कर्मचारियों को और लगता है कि सदा के लिए पाकिस्तान को अलविदा करके पाकिस्तान से चला गया है। आज की चर्चा सुनते हैं।
जितना कंफ्लिक्ट चल रहा है, ये खून खराब है, इसको गोली मारो, कोई इन्होंने तो इंटरनेट ऑफ कर दिया वहां पे, चीनी भाग गए वहां से। आपको पता है चाइनीज ने जब मौका देखा, जब देखा कि वहां पे गोली चल रही है, टीयर गैस चल रही है, चाइनीज ने बोला चीनी वीनी चाऊ चाऊ, अरे भाई शाम का चाउमीन मैं खाऊंगा कहां पे? तो उन्होंने बोला साहब यहां पे चाउमीन वाउमीन नहीं मिल रहा, यहां पे दुकानें बंद हो गई। वो फ्लाइट पकड़ के भागे चाइनीज। सुनने में ऐसा आया है कि चाइना ने अपना एम्बेसी बंद कर दिया, अपने सारे कॉन्सुलेट्स बंद कर दिए जो कराची फराची लाहौर में थे इनके, और चाइनीज हो गए गायब। अब पता नहीं कहां गायब हुए वो लोग, हो सकता है पाकिस्तान में ही हो सेफ लोकेशन में, या हो सकता है कि वापस चीन चले गए हो कुछ समय के लिए, I don't know. और एम्बेसीज की भी खबर धीरे धीरे आ रही है। यूके के एम्बेसी ने बोला है कि अभी कश्मीर में कलेश करवाना चाहते थे, कराया भी, खून बहाना चाहते थे, बहाया भी। पंजाब में तुमने ये सब करा, राइट, आतंकवाद वगैरह, छब्बीस ग्यारह वगैरह। जब खुद के मुल्क में हो रहा है तो कैसा लग रहा है ये बताओ जरा। पाकिस्तानी स्वाद आ रहा है?
हर तरफ आग है, हर तरफ लड़ाई है, हर तरफ जिसे कहते हैं ना कि लोग आपस में झगड़ रहे हैं और ये एक जिसे कह लें कि ये देख के तकलीफ़ हो रही है कि मेरा मुल्क, मेरे मुल्क के लोग, मेरे मुल्क के बच्चे, ठीक है जी, आ, आ, ये जो ये जो कर रहे हैं, ये ये हमारी मंजिल ये नहीं थी, हमारी मंजिल तो स्टेप बाय स्टेप और थी। और ये जिसे आप कह लें कि हमारी मंजिल तो कुछ और थी, हमने जाना कहीं और था, लेकिन इन्होंने किया कुछ और है। हमारे बच्चे अपनी बसों को जला रहे हैं, अपनी प्रॉपर्टी को जला रहे हैं, अपने घरों को जला रहे हैं। ये किस तरह की आपने लीडरशिप दी है हमें, ये किस तरह का आपने मुल्क हमारे लिए बनाया है? मैं तो मुझे तो समझ नहीं आ रही कि हम ये क्या करें। हमने इकॉनमी देखनी थी। अभी चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान आए हुए थे और वो कह रहे थे यार अपना मुल्क ठीक करो, इंटरनल मामला ठीक करो, और हम क्या कर रहे हैं, हम एक दूसरे को जो है वो बंदूकें सीधी कर ली हैं। वो कह रहे हैं जी कि हमने जिसे कहते हैं ना कि अब ये अब फौज के लिए जो मॉन्स्टर इमरान खान बने हुए हैं, उनको इस चीज़ का ये नहीं पता कि वो जो एक मॉन्स्टर बने हुए हैं फौज के लिए, वो मॉन्स्टर, वो उनके लिए इस मॉन्स्टर को ठीक करना कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वो जो कर रहे हैं वो भी गलत है और जो इमरान खान कर रहे हैं वो भी गलत है। पाकिस्तान के बच्चों के हाथों में बंदूक और माचिस और तेल।
इस वक्त हमारे मुल्क में इकोनॉमिक कोलैप्स तो आईएमएफ कह रही है। आईएमएफ ने आपको कहा है कि जून तक पैसे आपके पास हैं, जून के बाद पैसे आपके पास नहीं हैं, ना आपके दोस्तों ने वादा किया है कि आपको वो पैसे देंगे। तो एक सोचिए व्हाट इज द क्या है। तीसरी बात, अब क्या होगा? मैंने लिखा है सिविल स्ट्राइफ हो सकता है, मगर उससे ज़्यादा हमारे दुश्मन, बाहर के दुश्मन, मलाइन फॉरेन इन्फ्लुएंस इस मुल्क में बढ़ेगा।
हम्म।
तो आप बताएं ये किसके लिए हुआ है? ये इसलिए हुआ है ना कि इलेक्शंस नहीं हुए। ये इसलिए हुआ है कि एक मुल्क को पता था ये कि कौन जीतेगा। तो मैं कहना चाहता हूँ थोड़ा सा होश खबरदार रहें, आप अपने आप को इतना डैमेज ना करें जो इरिट्रीवेबल हो जाता है।
हम्म।
पार्टी बैन ना।
कई कंट्रीज ने अपने लोगों से कहा है कि भाई इनके यहाँ जो है ना वो ट्रैवल ना करें और जो मौजूद है वो ऑफिस बैठे हैं बस, बाहर ना निकले।
नहीं नहीं, मैं आपको एक और मैं उसके ट्रैवल एडवाइजरी के एक तो चाइनीज एम्बेसी बंद कर दी गई, फिर कैनेडियन एम्बेसी ने भी कहा है कि ट्रैवल एडवाइजरी।
जी। हम्म। हम्म, बिल्कुल।
अब आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि एम्बेसीज बंद होना शुरू हो जाएंगी।
यूरोपियन यूनियन ने भी कहा है, अमेरिका ने भी कहा है, बहुत सारे।
बंद हो जाए। पहले भी पहले भी मेरे कई दोस्त हैं डिप्लोमेट, पहले भी वो उनकी उनको कहा जाता है कि बीवी बच्चे यहाँ ना लाओ, सिर्फ आप खुद रहा करो।
हम्म।
और और मेरे कई अमेरिकन दोस्त हैं जो तीन तीन चार चार मिलके घर किराए के लेके एक एक कमरे में रहते हैं, क्योंकि बीवी बच्चे रखने का माहौल नहीं, उनको कहा गया कि it's a dangerous place, और उनको ज्यादा अलाउंस दिया जाता है कि आप एक सेंसिटिव कंट्री में रहते हो। पहले भी हालात आपके ऐसे ही हैं, क्योंकि आपने हमेशा दहशतगर्दी से पैसा, आपकी इंडस्ट्री जिस तरह मैं बताया ना कि आपने उससे बहुत पैसा बनाया।
हम्म। हम्म।
तो पाकिस्तान में मैं बता रहा हूं खून बहेगा हर शहर में, हर गली में, अगर पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तानी फौज का एक इतिहास है, एक तारीख है कि जब अपने लोगों की बात आती है तो ये सबसे बड़े चौधरी हैं। सरेंडर तो वो इंडियन आर्मी के सामने करते हैं, लेकिन अपने लोगों के सामने तो फातेह हैं, अपने लोगों के सामने तो चैंपियन है। अपने लोगों को दबाने में पाकिस्तानी फौज से बड़ा किरदार और किसी का नहीं रहा पूरी दुनिया में। खैर, coming back to the point, तो उन्होंने क्या करा कि गवर्नर का हाउस फूंक दिया, कोर कमांडर के घर के अंदर घुसे, तोड़ ताड़ दिया। आपने इमेजेस देखी होंगी ना, अब सारी इमेजेस आपने देखी होंगी। ये सब चीजें हुई और कई सारी चीजें वहां पे धीरे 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 खराब होना शुरू हो गई पाकिस्तान में, और अभी भी खराब चल रही हैं। किसी को नहीं पता इमरान खान कहां पर है। हां, इतना जरूर पता है कि रावलपिंडी में है और एक स्पेशल जेल में रखा है। लेकिन मेरे सूत्रों ने पाकिस्तान ने बताया कि वहां पे ऐसे तीन एस्टेब्लिशमेंट है, तीन में से किस में रखा है ये नहीं पता। अगर कोई, और कई पाकिस्तानी बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कह रहे हैं मीडिया पे, अरे मेजर साहब आप, मैं, हम बताते हैं यहां पे रखा है, और देखा किसी।
अगर ये वाकई हकीकत है तो फिर आप लोगों को रात को आज सोना नहीं चाहिए, क्योंकि आपके पास तो न्यूक्लियर सारी चीजें हैं। वहां अगर न्यूक्लियर, मैं कल भी कह रहा था कि आपने न्यूक्लियर एसेट्स के पास काले बकरे तो नहीं बांध दिए, वो जो <laughs> जिस तरह के आपने जमानत पार में काले बकरे जो है सुबह शाम काटते हैं अपने चिले करने के लिए और जादू करने के लिए, फिर आपको होश के नाखून लेने चाहिए, क्योंकि atomic weapons are very dangerous for not only you and for the world.
लेकिन सर बहुत से लोगों का ये ख्याल है, बल्कि बहुत से हमारे इंडियन दोस्त भी हैं, उनका ये ख्याल है कि इमरान खान जो है वो बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं और अब जब वो बाहर आएंगे तो फिर तो वो और हीरो बन जाएंगे और पब्लिक उनके साथ बहुत ज़्यादा है और अब उन्हें कोई रोक नहीं पाएगा, पाकिस्तान को अब वो बदल देंगे और अब आर्मी का वो उस तरह से होल्ड नहीं रहेगा जैसे पहले था।
नहीं, मेरा ख्याल नहीं ख्याल है, क्योंकि हमारे कई भारतीय दोस्तों को उनको चार साल की उनकी परफॉर्मेंस का अंदाजा नहीं है। ज्यादातर हमारे भारतीय दोस्तों को ये नहीं पता उस्मान बुजदार कौन है। हमारे ज्यादातर भारतीय दोस्तों को ये नहीं पता है कि मलिक रियाज कौन है। हमारे ज्यादातर भारतीय दोस्तों को ये नहीं पता कि मुराद सईद साहब कौन है।
आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।